अगर आप इंडिया में पैदा हुआ है तो पनीर से आप करिस्ता जन्मो जन्मो पुराना है अगर आप मौसी के बेटी की साधी में जा रहे हैं चारचा की बेटी की साधी में जा रहे हैं पनीर आपको हर जगा मिलेगा आप किसी के घर जाए या कोई आपके घर आए पनीर ब और इसको बनाने में स्रिफ पांच मिनिट लगते हैं तो चलिए सुरू करते हैं इसकी रैस्पी इसके लिए हमें मैंने लिया है पनीर यहां पर रैड और यलू बैल पेपर अनियम अगर आप यह सब्जिया नहीं लेना चाहते तो आप इसकी जगापर कैपसिकम भी ले सकते ह यहां पर मैंने लिया है आदा कटोरी पानी इसमें डालेंगे सुखा धनिया थोड़ी से हल्दी थोड़ी से मिर्च और नमक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब यहां पर हमने एक पैन लिया है और एक कड़ाई पैन में हमन कडाई में हमने एक बड़ी चमच तेडी डालना और इसको भी गरम कर लेना है हमने मिक्सी के पॉट में ढाला है एक टमाटर और दो चमच दहीं इसको पीस लेंगे पैन में हम डालेंगे सब्चियां और इसको फुल गैस करके फोड़ा सा फोटे कर लेंगे तेल गरम हो गया और कडाई वाली गैस बंठ कर दी थी अब इसमें डाले मसाला मसाले को ही डालें वड़ना यह यह सटक के बाहर है अब गैस को ओन करदीए और सिम कर देंगे जब तक कि यह तेल ना चोड़ दे स्धूर्य मैस्टी में हमारे तेल थोड़ दिया है अब हम इसमें डालेंगे इसमें दही है इसको चलाते रहें वरना नहीं पट जाएगी इसमें डालेंगे थोड़ा सा पाने हमार साथे हो और सिबस्त कप All-18 मैम्ट करिए टोड़ा सा जेता थोड़ा सा पाने आप सब्सक्राइब अच्छे सौते हो गई है अब हमने जो मसाला भूना था उसमें सब्सक्राइब को मिला देगे इसमें डालेंगे 2-3 चम्मच मानी पनेर की सब्जी बनकर त्यार है अब इसको सर्व कर लेते हैं तो कैसे लगी आपको यह जटपट पनेर की सब्जी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर की दिएगा तो कैसे लगी जरूर की सब्सक्राइब कर दिएगा